हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने वाले हैं french beans की kaju curry, जो बहुत मज़े की और टेस्टी बनती है। French green beans हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, उसमें बहुत फ़ायदे हैं। तो आप इसकी Recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसका सलाद या इसकी सूखी भाजी, कई तरीके से french beans का इस्तेमाल अलग अलग Recipe में किया जाता है। तो मैं आपके साथ आज french beans की करी शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। French green beans की करी बनाने के लिए हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये मैंने 250 ग्राम beans ले लिए हैं और उसे अच्छे से इस तरह से धोकर कट कर लिया है। देखिए मैंने इस तरीके से उसको कट किया है। आप जैसे भी चाहो उस तरीके से आप छोटा बड़ा काट सकते हो। ये मैंने एक तज का तज पत्ता लिया है, दो तज के टुकड़े लिए हैं, तीन हरी इलायची ली है और एक चम्मच जीरा ले लिया है और ये एक चौथाई चम्मच कसूरी मेथी ली है। ये मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है और ये एक चम्मच नॉर्मल मिर्ची का पाउडर लिया है हमने। स्वाद के मुताबिक हमने नमक ले लिया है। एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है। एक टमाटर मैंने कट कर लिया है और ये मैंने फ्रेश क्रीम लिया है सौ से डेढ़ सौ ग्राम और ये मैंने कुछ काजू काजू के टुकड़े ले लिए हैं पंद्रह से बीस और ये एक प्याज कट कर ली है बड़ी साइज़ की। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। ये मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। पानी अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे और नमक अच्छे और पानी में जब उबाल आने लगे उसके बाद जो हमने beans लिए हैं green beans, उसको डाल देंगे और उसको अच्छे से पकने देंगे। french beans को पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, ये दो से तीन मिनट में पक जाते हैं। अब गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे। इसे बहुत हमें नहीं गलाना है। देखिए इस तरीके से होने चाहिए। इसका हमने सब पानी निकाल दिया है। अब आगे की प्रोसेस करते हैं। एक मैंने कढ़ाई ले ली है जिसमें हम तेल डालेंगे। हमने इसमें एक चम्मच तेल ऐड किया है और तेल गर्म हो जाने के बाद हम सबसे पहले इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज डालने के बाद जो टमाटर लिए हैं वो भी इसमें डाल देंगे और जो हमने काजू लिए हैं वो भी इसमें हम इस डाल देंगे और उसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। इसको हमें थोड़ा सा कलर चेंज होने तक इसको भूनना है, हमें ज़्यादा नहीं पकाना है इसे। देखिए प्याज हमारी ट्रांसपेरेंट होने लगी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और उसे एक मिक्सी के जार में निकाल लेंगे।
और जार में निकालने के बाद उसका एक पेस्ट रेडी करेंगे। हमें इसका बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है। देखिए पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। उसी कढ़ाई में हम दूसरा तेल ऐड करेंगे। मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच तेल ले लिया है, जिसको हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। और तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा। उसके बाद जो हमने खड़े गरम मसाले लिए हैं, जीरा, हरी इलायची, तेज पत्ता और तज के टुकड़े डाल देंगे और कसूरी मेथी को हम लास्ट में डालेंगे और इन खड़े गरम मसालों को अच्छे से भूनेंगे। उसकी देखिए बढ़िया सी खुशबू आने लगी है। उसके बाद जो हमने पेस्ट रेडी किया है वो हम इसमें डाल देंगे। देखिए जार में से हमने सब पेस्ट निकाल लिया है और जार में थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट को हम डाल देंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद जो हमने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है वो भी हम इसमें डाल देंगे। हल्दी का पाउडर डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। उसके बाद स्वाद के मुताबिक नमक ऐड करेंगे और ये कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर है वो भी हम इसमें डाल देंगे। और सब मसाले डालने के बाद उसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे चम्मच चलाते हुए। देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे ढक्कन ढककर दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। तीन मिनट के बाद हमने देखिए खोला है उसे, अच्छे से मसाले भून गए हैं और तेल ऊपर आने लगा है। मसालों की बहुत बढ़िया सी महक आने लगी है। मसाले अच्छे से पक चुके हैं। उसके बाद जो हमने ये क्रीम लिया है वो हम इसमें ऐड कर देंगे और क्रीम डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद उसको हम इस तरह से चम्मच चलाते हुए दो मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे मसालों के साथ। और उसके बाद जो हमने बॉईल करके beans रखे हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए हमने french beans इसमें डाल दिए हैं और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल मीडियम स्लो रखना है। और जो हमने तेज पत्ता डाला था वो हमने निकाल लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले नीचे लग ना जाए और अच्छे से मिक्स करेंगे। और लास्ट में जो हमने कसूरी मेथी रखी थी वो हम इसमें डाल देंगे और फिर से हम इसे मिक्स कर देंगे। इससे बहुत बढ़िया सी खुशबू आती है खाने में। अब इसे फिर से हम ढक्कन ढककर पाँच मिनट तक पकाएंगे। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, तेल ऊपर आने लगा है। हमारी फ्रेंच beans curry रेडी है खाने के लिए गर्मा गर्म। तो इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम को बंद कर दें। अब लास्ट में हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे। देखिए हमने हरा धनिया डाल दिया है। उसके बाद फिर से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस french beans curry को गर्मा गर्म रोटी के साथ, रुमाली रोटी के साथ और बॉइल्ड राइस के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। ये बहुत मज़े का और टेस्टी लगता है।
तो आप भी बनाइए और अपनी फैमिली मेम्बर को फ्रेंच beans curry खिलाइए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको ये Recipe कैसी लगी। और नई नई Recipe जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो ऐसे और bell Notification ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।